खबर है, सरकार ने जारी किया चैलेंज, बनाए जूम जैसा ऐप और पाएं एक करोड़ रुपए का इनाम। कोरोना वायरस वायरस के चलते लॉकडाउन के दौरान लोग घरों से ही काम कर रहे हैं। ऐसे में ऑफिस की मीटिंग के लिए वीडियो कॉलिंग ऐप जूम और गूगल मीट का काफ़ी इस्तेमाल किया जा रहा है। हाल ही में जूम ऐप यूजर्स के बीच काफ़ी लोकप्रिय हुआ है और इसकी खासियत है कि इसमें एक समय में एक साथ सौ से ज़्यादा लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कनेक्ट हो सकते हैं। लेकिन इस बीच ये भी खबर सुर्खियों में रही है कि जूम ऐप में यूजर्स को डाटा लीक किया जा रहा है। जी हाँ, यूजर्स का डाटा लीक किया जा रहा है। ऐसे में केंद्र सरकार ने अब एक ऐप चैलेंज लॉन्च किया है। इस चैलेंज के तहत जीतने वाली टीम को 100 करोड़ रुपए का इनाम मिलेगा। खबर है, छठी जेपीएससी का रिजल्ट जारी, 325 अभ्यर्थी पास। दोस्तों, सिक्स्थ जेपीएससी रिजल्ट 2020 आउट। तमाम अवरोधों और अदालती चक्कर के बाद मंगलवार को आखिरकार झारखंड लोक सेवा आयोग ने छठी सिविल सेवा परीक्षा के नतीजे घोषित कर दिए हैं। 326 रिक्तियों के लिए कुल 325 अभ्यर्थी अंतिम तौर पर सफल हुए हैं। जेपीएससी की ओर से जारी किए गए रिजल्ट के मुताबिक राज्य प्रशासनिक सेवा में जनरल कोटे के छियासी अभ्यर्थियों को सफलता मिली है। इस परीक्षा में एसटी कोटे से 34, एससी कोटे से 15 और पिछड़ा वर्ग कोटे से 8 अभ्यर्थी उत्तीर्ण घोषित किए गए हैं। झारखंड लोक सेवा आयोग ने छठी सिविल सेवा परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। लंबे इंतजार के बाद मंगलवार को जेपीएससी की ओर से परीक्षा फल अपने वेबसाइट पर प्रकाशित कर दिया गया। खबर है, झारखंड के बाहर फंसे लोगों की समस्या पर भाजपा नेता एक दिन के उपवास पर। आज पूरे झारखंड प्रदेश में भाजपा नेताओं ने लॉकडाउन के विभिन्न राज्यों में फंसे छात्र छात्राओं और मजदूरों की समस्या को लेकर एक दिवसीय उपवास रखा है। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास अपने जमशेदपुर स्थित आवास में धरने पर बैठे हैं। रांची नगर निगम की महापौर आशा लकड़ा एक दिवसीय उपवास पर अपने आवास पर धरना पर बैठी हैं। रघुवर दास ने कहा कि कोरोना महामारी को लेकर झारखंड सरकार पूरी तरह शिथिल है। उसके द्वारा प्रवासी मजदूरों, कामगारों, छात्रों और जो राज्य के बाहर फंसे हैं उनकी कोई सुध नहीं जा सुध नहीं ली जा रही है। इसी के विरोध में आज मैं अपने जमशेदपुर स्थित आवास पर उपवास पर हूं ताकि राज्य सरकार की नींद टूट सके। खबर है, हाईकोर्ट ने सरकार से पूछा, वकीलों को क्यों नहीं दे सकते आर्थिक मदद। राज्य के वकीलों को आर्थिक मदद देने के मामले में झारखंड हाईकोर्ट ने बुधवार को सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने राज्य सरकार से पूछा कि जब लॉकडाउन में आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को सहायता दी जा रही है तो कमजोर अधिवक्ताओं को क्यों नहीं आर्थिक मदद दी जा सकती है। राज्य इस पर अपना जवाब दाखिल करेगी। इस दौरान अदालत ने bar council of India, state bar council of और ट्रस्टी कमेटी से भी जवाब मांगा है।
खबर है झारखंड की 3515 पंचायतों में शुरू हुआ मनरेगा का काम। एक लाख मजदूरों को मिला दो जून की रोटी का भरोसा। लॉकडाउन के एक माह पूरे होने के कारण बड़े पैमाने पर रोजगार से वंचित लोगों में से एक लाख से अधिक लोगों को मनरेगा के माध्यम से दो दिन की रोटी का भरोसा मिला। पहले दो दिनों में औसतन एक लाख लोगों ने विभिन्न योजनाओं के तहत काम किया और इनका नाम मास्टर रोल में चढ़ भी गया। सरकार ने भुगतान प्रक्रिया को भी तीव्र कर दिया है, जिस कारण माना जा रहा है कि दो से तीन दिनों के दो से तीन दिनों में सभी मजदूरों के खाते में राशि पहुंच जाएगी। तो दोस्तों, ये था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, मुख्य समाचार और झारखंड की ताज़ा खबरों की सुर्खियां। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि हमारे आने वाले सभी breaking news की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अब इजाज़त दें, नमस्कार।